हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel law education GK में। दोस्तों, मैं आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अगर कोई व्यक्ति रात के समय किसी के घर में चोरी से छुपे घुसता है तो वह किस धारा के तहत अपराध करता है। यानी अगर कोई व्यक्ति रात्रि के समय आपके घर में छुपता है, घुसता है तो वह किस धारा के तहत अपराध बनता है। तो मैं आज की वीडियो में आपको आईपीसी की धारा 444 व 446 के बारे में वीडियो बना रहा हूं, बता रहा हूं। तो आप लोग इस वीडियो को देखने के लिए ध्यान से देखें, देखिए। और मैंने इसकी पिछली वीडियो आपको ऑलरेडी चार सौ बावन की बना बना चुका हूं, आप उस वीडियो को भी देखें और इस वीडियो को देखें, साथ में टैली मिलाएं तो दोनों की समझ में आ जाएगी वीडियो। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं समय को ना गंवाते हुए। अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन घंटी प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मेरी जो भी वीडियो आती है कानून से भरी आती है, आपको बहुत ही अच्छी जानकारी मिलेगी। और कमेंट करके बताएं कि हमारी वीडियो कैसी लगी। दोस्तों, अक्सर देखा जाता है कि कोई व्यक्ति रात के समय चोरी से किसी भी व्यक्ति के घर में घुस जाते हैं और कुछ अनियमितताएं फैलाते हैं या अनुचित कार्य करने लगते हैं, तो यह भी एक दंडनीय अपराध है। तो चलिए आज की वीडियो में हम इस धारा का उद्देश्य यही है कि रात्रि के समय किसी भी व्यक्ति के घर में जबरदस्ती या चोरी छुपे घुसना मात्र भी अपराध होता है। चलिए देखते हैं पीडीएफ के माध्यम से भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा 444 एवं 446 की परिभाषा हम जानते हैं। सबसे पहले हम 444 की परिभाषा समझेंगे। अगर कोई व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति के घर में बिना उसकी परमिशन के प्रवेश करता है और उसके घर में अत्याचार या अनियमितताएं फैलाएगा तो वह व्यक्ति जो ऐसा कार्य करेगा इस धारा के अंतर्गत दोषी ठहराया जाएगा। दोस्तों, जो भारतीय दंड संहिता की परिभाषा है 444 की, अगर उस परिभाषा को आप अपने ढंग से समझेंगे तो वह समझ में नहीं आएगा। मैं इस परिभाषा को बहुत ही सरल शब्दों में बना के आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ, जो कि आपको आसानी से समझ में आ रहा है। इस परिभाषा चार सौ चौवालीस का मतलब है, अगर कोई व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति के घर में उसकी परमिशन के बगैर रात्रि में रात्रि में उसके घर में प्रवेश करता है तो वह व्यक्ति इस धारा के अंतर्गत दोषी ठहराया जाएगा। आइए हम 446 की अगर बात करें परिभाषा की, तो अगर किसी व्यक्ति द्वारा रात्रि के समय दीवार, खिड़की या गेट का ताला तोड़कर घर में प्रवेश करता है तब वह व्यक्ति इस धारा के अंतर्गत दोषी पाया जाएगा। यानी अगर कोई व्यक्ति रात्रि के समय किसी व्यक्ति के घर में दीवार खिड़की या गेट का ताला तोड़कर, यानी दीवार तोड़कर, चाहे खिड़की तोड़कर या गेट का ताला तोड़कर घर के अंदर प्रवेश करता है, तब वह व्यक्ति इस धारा के अंतर्गत दोषी पाया जाएगा। दोनों धारा में व्यक्ति को रात्रि के समय घुसने मात्र से दोषी माना जाएगा, चाहे वह कोई अपराध किया हो ना किया हो, लेकिन रात्रि में अगर दोनों धाराओं के अंतर्गत घुसता है और उसका उद्देश्य जाकर वहाँ पर अनियमितताएं फैलाए, तब वह व्यक्ति इस धारा के अंतर्गत दोषी पाया जाता है। आइए अगर हम बात करते हैं भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा 444 एवं 446 के अंतर्गत दंड का क्या प्रावधान है। उपरोक्त दोनों धारा के अपराध के लिए दंड का प्रावधान चार सौ छप्पन में किया गया है, यानी चार सौ छप्पन के धारा की अगर हम बात करें तो इस धारा के अपराध संज्ञेय एवं अजमानती अपराध होते हैं। इसकी सुनवाई किसी भी मजिस्ट्रेट द्वारा की जा सकती है। चार सौ छप्पन में इसकी। अब अगर सज़ा की बात करें तो दोनों अपराध के तीन वर्ष का कारावास और जुर्माना से दंडित किया जा सकता है। तो दोस्तों, वीडियो हमारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप हमसे बेझिझक पूछ सकते हैं कमेंट करके। तो अगर आप चैनल सब्सक्राइब नहीं किए सब्सक्राइब कर लीजिए। लास्ट तक हमारी वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।